समय तस्वीरे कैद हो गई हैं जो तस्वीरे भी हम आपको दिखा रहे हैं और बहुत सबाविक है जब इलाके में फाइरिंग होती है तो हड़कम बच जाता है लोगों में डर दहशत हो जाती है पुलिस की तरफ से हो तो ठीक है वो भी जंगों में हो जब मुटबेड करते है हैं इंकाउंटर करते हैं लेकिन रिहाइशी इलाके में इस तरह की फाइरिंग यह देखें सेज़ी टीबी कैमरा भी आपको दिखा रहे हैं और इनका उद्देश ही यही था कि इलाके में दहशत फैलाई जाए यह तस्वीरे आप देखिए एक बार फिर से हम आपको इस तस्वीरे दिखा रहे हैं बाइक सवार दो यूकों ने फाइरिंग की है इन दोनों के पास पिस्टल मौजूद है आगरा की तस्वीरे हैं और आगरा के बाद आपको लिए चलेंगे मेठी जहां पर एक तेज रफतार ट्रक नदी के पुल से गिरा है स्पीड बहुत तेज थी पुल की रेलिंग तोड़ते नदी में गिरी ये गिर गई है ट्रक आप अंदाजा लगाईए कि रेलिंग के बावजूद ये पुल नीचे गई है ट्रक ड्राइबर और क्लीनर का सुराग नहीं मिला है ये कहां बैगे पुलिस के गोता खोर तलाश में लुटे हैं से तलाश पढ़िए आप जगदीश्पूर के आम घाट की ए घटना है जगदीश्पूर में एक घाट है जिसे आम कहते हैं वहीं का ये मामला है अमेठी से शीव सरोज सोनी इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर है शीव सरोज ये कैसे हुआ और ड्राइबर के बारे में कोई इंफोमेशन अगे बढ़ेंगे उन्नाओ में नौनिहालो के फरनीचर में भरस्टा चाहिए का खेल हो रहा है नौनिहालो के फरनीचर में भरस्टाचार का खेल जरा समझेगा सैकड़ों स्कूलों में निजी फर्म से फरनीचर बटवाया जा रहा है सासना देश से हटकर उन्नाओं में ये खेल किया ज़ा हर उच्च प्रात्मिक स्कूल के लिए बजट गया था एक लाग शपन हजार रुपए हर स्कूल को मिला था फरनीचर खरीदने में मानक का ख्याल नहीं रखा दिया है जिला बेसिक सिक्षा विभाग ने लूट मचा रखी है कमपोजिट ग्रांट, ड्रेस, फुस्तक बितरल में भी खेल हो रहा है स्कूल प्रबंध समिती को हरिद्दारी करनी थी लेकिन अपसरों ने निजी फर्म पर महरबानी की स्कूलों में कुछ महीने में ही फरनीचर तूटने लगे और उन्नाव में ही बिजली ना आने से अंधेरे में जिला स्पताल चल रहा है इस सवाल ये है ना कि उर्जा मंतरी डंका पीटते है कि 24 गंटे लाइट 24 गंटे लाइट 18 गंटे लाइट ये जिला स्पताल में लाइट क्यों नहीं आ रही है बताना तो पड़ेगा उनको क्योंकि बिजली के दाम तो बढ़ा दिये गए लेकिन जिला स्पताल में बिजली क्यों नहीं आ रही है इसका जवाब उर्जा मंतरी को ही देना पड़ेगा सीमो को भी और प्लस उर्जा मंतरी को भी अनुराज भारती ये दर्शुको को बताएए पूरे उत्तर प्रदेश की जन्ता को बताएए कि जिला स्पताल में बिजली क्यों नहीं आ रही है जिला स्पताल में जन्रेटर लगा हुआ है और लेकिन जन्रेटर चलाने का जिस फर्म को काम जिया गया है प्रति दिन दो से तीन घंटे जिला स्पताल में अन्हेरा रहता है डाक्टरों ने कई बार इस पूरे मामले की शिकायद भी की है लेकिन जिम्मेदार कोई कारवाई नहीं कर रहे है नहीं पूरे मामले की जाज करा रहा है बहुत शुक्रिया अनुराज इस जानकारी के लिए आपका तो अंधेरे में किस तरह से जिला स्पताल में इलाज हो रहा है वो हमने आपको तस्वीरे दिखलाई अब आगे बढ़ेंगे बरेली में टेरर फंडिंग के मामले लगातार सामने आ रहे हैं पुलिस और जाच एजनसिया मामले की जात में जुठी हैं क्या है पूरा मामला आप हमारी इस एक्सक्लूजब रिपोर्ट पे देखिए तो वहीं हवाला के जरिये टेरर फंडिंग का बड़ा मामला सामने आया है इस बार प्रधानमंतरी अबास के लिए खोले गए खातों को टेरर फंडिंग के लिए इस्तिमाल किया गया है प्रधान मंत्री अबास योजना की सबसीडी के धाई लाक रुपए अकाउंट में आने के लिए खाते उतकर्ष स्मॉल फाइनस बैंक और SBI में खुलवाये गई जिसमें करीब पचास लाक का लेंदेन किया गया कि इसे खाता खुलवाया गया था अब उसके बाद साइन करवा के लिए गया उसमें भी हमारे में भी 10 लाक आया और निखल भी गया हम लोग इतने गरीब हैं कि हम दूद्रे को काम करकर खाना बनाते किसी घर पे जा जा के बच्चे पाल ले हमारे सां कितना बड़े दोका धर मामले में उतकर्ष स्मॉल फाइनस बैंक के मैनेजर का कहना है कि बैंक में इस तरह के पांच अकाउंट खोले गए थे जिन में पांच लाख साथ लाख इस तरह का लेंदेन हुआ है बैंक में पुष्टाश करने के लिए आईवी के अधिकारी आये थे और उन्होंने जो भी डिटेल मांगी वो सारी के सारी उन्हें दे दी गई मामले में SP सिटी अभिननन सिंग का कहना है कि FIR दज कर जाज की जा रही है अभी तक इस मामले में टेरर फंडिंग का लिंक नहीं मिला है यह कस्टमर्स खुद सारे चल करके हमारे बैंक में आये हैं बैंक में सारी KYC full compliant होकर के इनके account खोले गए हैं इसमें बैंक का कहीं से भी कोई दोश नहीं है सारे कस्टमर्स की सारी visits are positive हैं कस्टमर ने authenticated अपने sign किये हैं और वो कस्टमर्स accept भी कर रहे हैं तो अभी तक हम लोग उस चीज़ को ट्रेस कर रहे हैं कि वो पैसे कहां से आये थे और अचानक से कैसे चले गए अभी तक टेरर फंडिंग जैसा कोई मामला उसको लिंक नहीं कर पाया है हाँ यह जरूर जानकारी चल रही क्या कोई यह कोई फ्रॉड का केस है कि यूपी में टेरर फंडिंग के नए-ने खुला से हो रहे हैं लेकिन पुलिस आरोपियों को पकड़ने में सिर्फ अंधेरे में हाथ पैर मार रही है फिलहाल मामला सामने आने के बाद जाच एजिंसिया सतरक है और मामले की जाच में जुटी है भारत समचार के लिए बरेली से दीपक शर्मा के रिपोर्ट इदर कानपूर में चातरपती शाहुजी महराज बिश्विद्याले जूनियर और सीनियर चात्रों के बीच मार पीट हो गई चात्रों के पिटाई से आहत चात्रों ने उनिवेस्टी गेट पर हंगावा किया पिटाई से चात्र की हालत गंभीर बनी हुई है तुस्पां नेल यांनि की और जुनियर छात्रों में लडाई हो गई और इसी मारकीट में कुछ छात्रों में स्थिति गंवीर हे और पुली ससे लिए मवजूत है और कुछ लोगों को नेतागीरी करने का मौका में गया है जैसा कि早 तस्वीरों में देख रहा है दो गुटों के बीच में मार पीट हुई और इसी मार पीट में कुछ चात्रों किस्ति के नाजुक हुई है और कुछ नेतागीरी कर देख और बलिया में पुलिस की कैसे किरकिरी हुई है वो भी आपको दिखा देते हैं अब सुनिये न क्या किए पूराना है आधा कितने कैस्व यह पूछ रहा है सिपाही कि मिस हो गया है क्या सर और जब ऐसे मुट्भयवड होगी तब यह से पूछ लक्या सवाल तो यह है टेस्ट फाइरिंग में किस तरह से बलिया पुलिस की पोल खुल गई है वो आपके सामने कस्वीर है इंस्पेक्टर साब कह रहे हैं ना मी की वज़ा से ही हुआ है इसमें ऐसी कोई बात नहीं होई मिस का लोगों को बताया जाता है कि कैसे होगा इसका क्या कारिकम है उसके हिसाफ से कारिक तो देखा जारें सर कही जवान आपके कि देमास्टरेशन में फेल देखे गए जो गनेट को कि पेंकुने किसपा ता कि सभी लोगों को सही तरीके से संधा दिया जा कि किस पूसका उप्योग कैसे होगा और इस ख़बर के साथ इस बुर्टर में फिलाल के इतना ही नमशकार